जो एमएसपी को लेकर इतना हाय तौबा मचा रहे हैं। सबसे पहली बात यह जानिए कि वामपंथी जो कि इस किसान आंदोलन में बढ़ चढ़कर आगे आ रहे हैं, कह रहे हैं किसानों के साथ नरेंद्र मोदी सरकार अन्याय कर रही है, उसी वामपंथियों की सरकार जिस केरल में है वहां एपीएमसी है ही नहीं, यानी वहां मंडी है ही नहीं। वहां जो किसान ज्यादातर पाइनएप्पल और आम ये उपजाते हैं वो दूसरे राज्यों की एपीएमसी में जाकर बेचते हैं। तो आप डबल स्टैंडर्ड देखिए कि जो खुद ये मानते हैं कि मंडी अगर खत्म हो गई, हालांकि नरेंद्र मोदी सरकार जो कानून लाई है उससे मंडी खत्म नहीं हो रही, एमएसपी खत्म नहीं हो रही, लेकिन जो सबसे ज्यादा छाती पीट रहे हैं कि मंडी खत्म हो गई तो किसान खत्म हो जाएगा, उन्होंने खुद अपने राज्य में जहां वो सत्ता में हैं, केरल में, वहां मंडी नहीं रखी है। अब इससे बड़ी विडंबना क्या होगी आप सोचिए। यहां तक कि pineapple growers association of Keralam, जिसके प्रेसिडेंट है बेबी जॉन, वो ये कहते हैं कि मंडियों में तो लॉबीज काम करती हैं, जिसकी वजह से वहां कीमत पहले से तय कर दी जाती है और किसान को फायदा नहीं पहुंचने दिया जाता। यही बात हम भी कह रहे थे कि इसी लॉबी के टूटने का जो दर्द है वो इस किसान आंदोलन में नजर आ रहा है।